अग्यात बॉक्साइट ट्रक की चपेट में आने से मोटरसाइकल सवार युवक की हुई मौत घटना की सूचना मिलते ही जोबां थाना पुलीस आगे की कारवाई में जूटी लोहर दग्गा जिले के किसको प्रखंट शेत्र के रीचु भुता मुखे सड़क के देव दरिया पुलीस पिकेट के समीब अग्यात बॉक्साइट ट्रक की चपेट में आ जाने से मोटरसाइकल सवार युवक गंभी रूप से घायल हो गया इधर घटना की सूचना मिलते ही जुबान थाना के एसाई रमेस्तिवारी दलबल के साथ घटना इस्तल पर पहुँच कर रमेस्तिवारी की सहयोग से गंभीर युवक को 108 एंबुलेंस की सुविधा से लोहर दग्गा सदर अस्पताल भेजा गया लेकिन अधिक चोट लगने के कारण इलाज के दौरान ललित उराओं की मौत हो गई बताया जाता है कि घायल युवक की पहचान ग्राम सर्जु पावा मक्का गाओं के रहने वाले हैं 25 वर्सिया ललित उराओं पिता निवल उराओं के रूप में पहचान हुई है इधर बड़ी संख्या में इस्थानिय ग्रामिनों का कहना है कि ट्रक चालक की लपरवाही वह तीज गती से वहाँ चलाने के कारण से घटना घटी है आपको बता दे कि रिचु गुटा मुखे सडक में तेज गती से बॉक्साइट ट्रक का परिचालन होने से आए दिन घटना घटी रहती है ऐसे में प्रशासन के द्वारा ट्रक चालक सही ट्रक माली के ऊपर कड़े तरीके से नकिल कसने की जरूरत है खबर 365 न्यूज के लिए लोहर दगगा ब्यूरो सद्दाम खान की रिपोर्ट